हेले स्टुडेंट्स कैसे आप तो आज हम पढ़ने वाले हैं एटम्स के बारे में तो क्लास 12 का एटम्स हम पढ़ने वाले जिसमें हम मैजॉर्टी अपना नील बोर्स मॉडल के उपर स्पेंड करेंगे ठीक है उससे पहले हम थोड़ा सा इंटोडक्शन जरूर देंगे और फोड का अलफा स्केटरिंग भी हलका से देखेंगे उनके क्या ड्रॉबैक्स थे वह देखेंगे जिसके कराड़ हमारे नील बोर्स का मॉडल आया यह सब सारी चीज़े हम देखेंगे लेकिन हमारे इस 12 के चप्टर का मीन थीम होता है नील बोर्स मॉडल और उसके आधार पर हम विलासिटी केलकुलेट करते हैं और बिट में रेडियस केलकुलेट करते हैं और इस साथ ही साथ आपने रिट बोर्स मॉडल पढ़ा जिसके अंदर हम देखते हैं कि हाइड्रोजेन इटम से अलग-अलग कौन से स्पेक्ट्रम निकलते हैं यह सब सारी चीज़े हम पढ़ा जाता है और इससे पहले के जो मॉडल ने जैसे चीज़े थांपसण सबसे पहले जाण डल्टन का मॉडल फिर उसके बाद रदर-फॉर्ट का मॉडल यह सब मॉडल और अपने लोवर क्लासेश में भी पढ़ चुके होंगे जो चाहां अब टिन्थ या ना इंफ मे क्लासेस होंगी उनमें भी आप पढ़ चुके होंगे ठीक है तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि सबसे पहले किस ने दिया था तो जान डॉल्टन ने दिया था सबसे पहले अटामिक मॉडल सम्थिंग अठारा सो तीन में उसके बाद एक साइंटिस्ट है उनका नाम था जेजे थॉम्सन इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी के बाद उन्होंने अपना एक मॉडल दिया जिसको बोलते है वाट आया था तो जिए थॉम्सन के मॉडल को फिर रधरफॉर्ट ने सील किया अशुपरिमेंट की ये य yhtा वडरी blinking करपाया जो या रदर फोड के alpha scattering model को explain नहीं कर पाया तो आज हम अपने लेक्चर की शुरुवात रदर फोड मॉडल से करेंगे और आज के लेक्चर में हम रदर फोड का मॉडल उनके उनका क्या observations थे और उनके उनके अधार पुर्ण ने क्या conclusion ड्रॉ किये और साथी साथ हम आज distance of closest approach के बारें भी पढ़ेंगे कि alpha scattering का जो alpha particle है वो atom के ये nucleus के कितना close जा पाया जिसके आधार पे estimation of the size of the nucleus भी रदर फोड कर पाया और बता पाये कि जो nucleus का size है वो 10 raise to power minus 15 फर्मी होता है इसी को एक फर्मी कहता है तो चले स्टार्ट करते हैं तो आज की लेक्चर में हम पढ़ेंगे रदर फोड alpha scattering experiment और उसके बाद distance of closest approach देखेंगे नेक्स क्लास में हम नील बोर का model यहांते रदर फोड का model का failure भी आज पढ़ेंगे और नेक्स क्लास में हम नील बोर के model को continue करेंगे ठीक है तो चले पढ़ते हैं रदर फोड alpha scattering experiment तो जैसा जानते ही student रदर फोड ने कह लिया था thin gold foil ली थी पतली सी gold का foil लिया था अब इन्हेंने gold का अभी foil क्यों लिया था यह काफी common question पुछा आता है तो यहाद रहें कि student gold जो है सबसे ज्यादा malleable metal है मतलब मतलब इसके seat में सबसे पतला seat अगर किसी metal का बनाया सकता है तो गोल्ड है जितने भी metal possible हमारे नेचर में तो सबसे पतला लेयर अगर किसी गोल्ड का तैयार किया सकता तो वो इसकी Wen weit लेयर किसी metal का तैयार किया सकता है तो गोल्ड का तैयार किया सकता है इसलिए the weather mode ने गोल्ड को चूज किया क्योंकि इसके सबसे थिन लेयर प्रिपेर कर पाना रधर फोट के लिए पासुबल था that is gold is the highly malleable metal ठीक है malleable means ability to be bitten into seeds ठीक है तो यह ऐसा इन्होंने लिया एक गोल्ड फॉयल ने लिया और इसके बाद पीछे इन्होंने एक fluorescent screen जो कि jinx sulfide की fluorescent screen थी वो लगा दी ठीक है न एक पूरे experimental detail में मैं नहीं जा रहा नहीं आपके board purpose में कभी experimental detail पूछा जाएगा बस जो भी पूछा जाएगा तो इसके observations कभी कभी पूछे जाएगे otherwise ज्यादा तर question तो नील बोर्ज मॉडल से ही आते हैं ठीक है students तो इन्होंने alpha particle के bombardment कराई तो इन्होंने alpha particle के bombardment कराई तो क्या देखा है students कि ज्यादा तर alpha particle straight चले गए कुछी alpha particle ऐसे थे जो हलका deviate किये कुछ alpha particle बहुत ज्यादा deviate किये और कुछ alpha particle ऐसे भी छे जो वापस direct आ गए हला कि इनकी संक्या बहुत कम थी ठीक है तो मैं एक estimated diagram बना रहा हूँ student उतना detail नहीं बना रहा ऐसे बहुत सारे alpha rays गई और बहुत सारे यहाँ पे fluorescent screen पे हमें print प्राप्त हुए लेकिन मैं उसे पूरे detail में नहीं जा रहा बस आपको एक qualitative analysis की करा रहा हूँ ठीक है त सब्सक्राइब 1-8000 में से 8000 में से एक particle ऐसे थे जो वापस है वैसे alpha particle होते गया है अगर किस कुछी कोई alpha particle मैं doubt है तो alpha particle के बारे में बता दू student जो helium का atom होता है helium का atom जैसे HE 4 2 atomic number 2 mass number 4 अगर इसमें से 2 electron आप निकाल दीजे इसके अंदर से 2 electron निकाल देंगे तो इसके उपर प्लस 2 charge है जाएगा helium atom के उपर प्लस 2 charge होगा इसी particle का नाम है alpha particle जब helium atom से 2 electron आप निकाल देंगे तो जो particle बचेगा इसी particle का नाम है alpha particle ठीक है अच्छा है student gold foil experiment अभी है इसा रहा तो इनके experiment के key observations क्या थे इनके experiment के key observations क्या थे कि majority of the alpha particle winds undeviated तो इन्होंने इससे क्या concept इससे क्या conclusion निकाला कि most of the atoms part is empty या vacant इन्होंने बताया है कि atoms का more than 90% पार्ट जो है या more than 90 उससे भी ज्यादा पार्ट खाली जगह है मतला उसमें कुछ भी नहीं ह ठीके ना और फिर उसके बाद इन्होंने क्या conclusion निकाला दूसरी चीज़ के भाई कुछ जो है थोड़ा सा deviate हुए कुछ बहुत ज्यादा deviate हुए तो इन्होंने बोला कि atoms के center में एक positive charge रखा हुआ जिसके कारण जो positive charge के जब करीब से alpha particle गए तो ज्यादा deviate हुए positive charge से थो जेंटमें से एक particle जो है direct अपने path को retrace किया तो उन्होंने क्या बोला कि बहुत atoms के बहुत कम space में उसका सारा mass है और उस mass के उपर positive charge है जहां से यह alpha particle वापस आया है यह positive charge है ठीक है जहां से alpha particle वापस है तो उन्होंने बोला था इसे क्या conclusion निकला कि atom का जो सारा का सारा mass और charge है वो center पे है सारा का सारा मतला center उसका एक बहुत dense highly charge और highly mass density वाला mass density वाला है इसी को उन्होंने nucleus नाम दिया था तो रदर फोर्ड ने रदर फोर्ड की discovery बोला है कि बहुत रदर फोर्ड ने अपने alpha scattering model से nucleus का भी खोज किया था तो इन्होंने अपना फिर इसके observation के आधार है और उसका सारा का सारा मास center में है और center के उपर एक थिक positive charge है बहुत कम particle वापस है इन्होंने अपनी एक atomic model दिया तो इनका atomic model का थे इनका atomic model था आप सब लुक जानते होंगे कि Center के उपर सारा का सारा एक इटम का सारा का सारा मास और जो उसका चार्ज है वो center के उपर होता है और electron उसके चारों तरफ revolve करते है इलेक्ट्रान इसके चारों तरफ करते हैं यह किससे इंस्पायर थे मोडल से इंस्पायर होई और इन्होंने यह भी बता है कि जैसे नुकलियस के size का भी estimate किया और उन्हें ने बता है एटम का size लगभग 10 Är to pop आर माइनस 10 मीटर का होता है इसको इंस्ट्रॉंब कहते हैं एक के order का होता है और स tense रож onुक्लिस का सइज होता है लॉड देट नेस घंग संने मिटर यानि एक फरमी का होता है एक खरोता है ना एक फरमी का होता है यानि अगर मैं बात करूब कि एटम से साइज के साइज से साइज, न्यूक्लियस के साइज से एक में आप रेशियो निकाल सकते हैं स्टुडेंट के भाई 10 राईज टू पावर 5 टाइमस ते न्यूक्लियस से एक में बड़ा होता है इसी बात को उन्होंने रदर फोर ने कणवे किया अपने अटामिक मॉडल से अच्छे ठीक है अब इस model का drawback क्या था, इस model का drawback क्या था, इन्होंने तो ऐसा बता दिया, इस model का drawback क्या था, इस model का drawback ये था कि तब तक एक wave की खोजू चुके तो उस wave का नाम है electromagnetic wave, तो उस electromagnetic wave कौन create करता है, electromagnetic wave का source क्या है, electromagnetic wave कैसे create होती है, तो भाई उस समय तक पता चल चुका था कि अग अगर कोई भी चार्ज पार्ट के एक्सेलेट करता है तो वो एम वेव क्रिएट करता है तो देखें जब कोई भी चार्ज पार्ट के एक्सेलेट करता है तो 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 यानि ये electron accelerate कर रहा है, जो electron है वो accelerate कर रहा है, charge particle accelerate कर रहा है, तो अगर charge particle accelerate कर रहा है, तो इससे एक EM wave radiate होगी, EM wave बाहर निकलेगी, यानि अगर charge particle accelerate करेगा, तो इससे EM wave बाहर निकलेगी, और अगर EM wave बाहर निकलेगी, तो by the law of conservation of energy, electron अपनी energy खोता जाएगा, तो अगर electron अपनी energy खोता जाएगा तो lower orbits में आता जाएगा क्योंकि energy जितनी कम उतनी lower orbits में आपको आना पड़ेगा lower orbits में आता जाएगा तो लगातार अगर EM wave निकलेगी तो इस spiral मन के electron nucleus के अंदर चला जाएगा अगर energy खोता जाएगा lower orbits में आता जाएगा नुक्लियस में चला जाएगा तो इससे क्या हो जाएगा पूरी दुनिया तो एक्टम से बनी है और पूरी दुनिया तो डिस्टॉई हुई नहीं इसका मतलब रोधार फोड का यह वाला मॉडल था इसमें यह ड्रॉबैक है जो ऑर्बिट वाला इनका मॉडल था जिसमें इन नहीं के रहा दूसरी बात इन्होंने एक स्पेक्टरल लाइन का स्टेडि किया गया है जाब हाईड्रोजन एटम के ऊपर हाईड्रोजन एटम जो गैसे स्ट्वाविट उसके उपर जब इलेक्रिक फिल्ड और मैंगनेटिक फिल्ड पास करा गई तो लाइट निकली उससे कुछ spectral lines निकले, उन spectral lines का explanation रदर फोर नहीं कर पाये थे, तो यह इनके model की disadvantage थी student, तो इसी model को फिर दूर किया Neil Bohr ने और देखेंगे को कैसे दूर किया अपने next class में, तो आज के lecture में हम आगला पढ़ते हैं, जो हमने बात किया था आपसे distance of closest approach, इसके notes को आपको लिखने की ज जरूत नहीं, बस आप समझते रहें concepts को, ठीक है, अब हम बात करते है distance of closest approach की, तो इस student आप हम बात करने वाले कि distance of closest approach क्या है, तो देखें, जैसे अगर माली जैसे मैंने आभी रदर फोर्ड का जो experiment बता है, इसमें center के उपर जो charge होगा, वो अगर atomic number Z है, तो इसके उपर charge ह होगा, वो Z into E होगा, अगर एक proton के उपर charge में प्लस E बात करूं, वहीं E है, 1.67 into 10 raise to power minus 19 Coulombola, तो center के उपर charge कितना होगा, प्लस Z, अब जैसे ये alpha particle, जो alpha particle return करके है, अब हम उसकी बात कर रहे है, तो alpha particle जैसे इसके पास जाना सुरू करेगा, तो पास जाना सुरू करेगा इसको एक कुलांबिक repulsion feel होगा, क्योंकि alpha particle के उपर कौन सा charge है, positive, और इसके बाद 2E प्लस 2E चार्ज है, और इसके बाद जब ये पास जाएगा, तो ये इसको ripple करेगा, तो ये पूरा जाके nucleus से टकरा नहीं पाएगा, nucleus से कुछ दूरी पे रह जाएगा, ये D, nucleus से कुछ दूरी पर एगा, क्योंकि alpha particle है, तो एक time ऐसा है, जैसे मैं यहां से कुछ kinetic energy से इस alpha particle को भीजा हूँ, तो यहां पर जाने के बाद क्या होगा, कि kinetic energy कम होती जाएगी, क्योंकि ये इसको repulsion करेगा, तो speed को कम करता जाएगा, तो एक point ऐसा आएगा, जिसके बाद ये nucleus के और पास नहीं जाएगा, तो यह जो D है, वो distance of closest approach है, अलफा particle इतना ही पास में जा सकता है, तो इस D को हमको calculate करना, तो कैसे calculate किया जा है, तो simple energy conservation की equation लगा देंगा, यहां पर पहले alpha particle पास kinetic energy थी, यहां पर जाने के बाद पूरी kinetic energy खतम हो गई, किस में convert हो गई, potential energy में, और वो potential energy कौन सी है, कुलांबिक potential energy, जो आप पढ़ते हैं, क्यू अन, क्यू टू बाई, आर, तो चलिए वहीं काम करते हैं, तो सुरुशनों में इसके पास kinetic energy थी, बाद में यहीं kinetic किस energy किस में करना हो गई, potential energy में, तो यह दोनों equal होनी चाहिए, by the law of conservation of energy, क्योंकि यहां पर कोई भी non-conservative force नहीं है, तो देखे कि kinetic energy को ऐसे लिख सकता हूँ, यहाफ mv square, यहाँ पर m क्या है, alpha particle का mass, ठीक है, p e, p e क्या होगा, तो k, k वहीं, कुलांब, कुलांब फोर्स वाला, k, इसको इसको 9 into 10 raise to power 9, k into z, एक चार्ज है z, दूसरा चार्ज है 2e, z e into 2e, क्यों, k q1 q2 तो z into 2e divided by d, z into 2e divided by d, तो अगर इसको आप solve करेंगे, तो d के value कितने निकल क्या है गी student, d के value निकल क्या है गी, 4k, 4k, ze square, देखे, 2 से इधर, यह 2 अधर जाकर multiply हो जाएगा, और यह e, e, e square हो जाएगा, 4k, z square, divided by mv square, इसी को हम क्या कह रहे है, इसी को हम कह रहे है, distance of closest approach, इसी से rather food ने, size of the nucleus का estimation किया था, तो अमीद है, आपको यह lecture पसंद आया होगा, और अगर आपको यह lecture पसंद आया है, और आपने इस वीडियो को last तक देखा है, तो जरूर हमें like करें, जिसे में पता चलेगा कि यह वीडियो आपने last तक देखा है, और इसके बाद next class में हम नील बोर मॉडल के बारे हम पढ़ेंगे, और उसके details को देखेंगे, जो आपके class 12 का main course है, ठीक है, शुरूर है, कि ivो आपके ूर अर वीडियो